Hello friends, welcome to the PK tutorial. In this video, we will discuss about how to use countif formula in Excel. So, Excel के अंदर countif formula के हम कैसे use करेंगे, इसको हम देखते हैं. Video सुरू करने इस पहले मेरे आपसे request है कि चैनल को subscribe कर दीजे और bell icon को दबा दीजे, जिससे latest video की notification आपको मिलती रहे. तो चलिए सुरू करते हैं. Hi friends, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे कि countif और countifs का use हम कहाँ पर करते हैं, कैसे करते हैं और क्या-क्या condition होती है इनके लिए और क्या इनके अंदर difference होता है. तो चलिए देखते हैं. सबसे पहले हमारी पास में एक table है जिसके अंदर हमारे 5 कोलम है. date, employee code, salary, gender और city. हमें city के उपर लगाना है countif. तो यह हमने unique city लिख लिए है. इस कोलम की सभी city यहाँ पर आ गई है. अब हमें लगाना है countif. तो सबसे पहले equal to, उसके बाद में मैं लिखूँगा countif. तो यहाँ पर हमारे पास में आ जाता है countif और countifs. तो इन दोनों की बीच में difference है. तो one by one इन दोनों से करके दिखाता हूँ मैं. तो county basically हमारा सिरफ एक condition के लिए लगता है. एक condition कैसे? कि हमारे city के अंदर हमारे कितनी city आई है, वो हम देखेंगे. तो tap दबाया हमने यहाँ पर range. यहाँ पर क्या आ गए? range. range हम क्या देंगे? F जो column है, वो range हमने दे दी. अब criteria. criteria क्या है? कि हमारे यहाँ पर क्या होना चाहिए? M दावाद होना चाहिए, गुडगाओं होना चाहिए, नोइड़ा होना चाहिए. तो यह one by one scroll हम जब करेंगे. तो one by one यह आ जाएगा. इसके बाद bracket को बंद कर देंगे, और enter दबा देंगे. तो यहाँ पर क्या हो गया है? इसको मैं double click करके दिखा देता हूँ. कि एफ वो लोग के अंतर हमारी M दावाद city को यह find out करेगा. और उसका count कितना दिखा दिया है? इसने one दिखा दिया है. अब हमने यहाँ पर किया, ऐसा plus का sign आ जाए, तो यहाँ पर double click कर देना है. तो यह condition, यह formula सभी के लिए apply हो जाएगा. अब देखते हैं noida के लिए. noida के लिए मैं double click किया यहाँ पर. तो इस particular city के अंदर, जो यहाँ पर value होगी, वो इसके अंदर find out करेगा, और उसका count यहाँ पर देदेगा. तो कितना count दिया है? इसने यहाँ पर 3 count दिया है. तो इस तरीके से हम county formula को use कर सकते हैं. अगर हमें county formula को use करना है, तो इसके लिए हमें क्या करना होगा? हमारी multiple condition आ जाए. multiple condition बोले तो, जैसे यहाँ पर हमने city लिया था. city के अंदर हमारा male या female, मतलु जेंडर का type भी होना चाहिए. तो यहाँ पर हमारा क्या है? यह तो हमारी particular city, जितनी यहाँ पर थी, उतनी यहाँ पर है. लेकिन हमें एहमदावाद के अंदर, यह जो one आया, यह male का है यह female का है, यह चीज भी हम इससे देख सकते हैं. तो हम लगाते हैं यहाँ पर count ips. सबसे पहले हमने लिखते हैं count ips. इसके बाद में हमारा क्या हो जाएगा? city के उपर हम लगाएंगे, comma, हमारा criteria क्या हो जाएगा? एम दावाद देखना है हमें. ठीक है? second हमारा क्या हो जाएगा? gender के उपर देखेगा यह, gender के उपर क्या देखेगा है? यह male देखेगा. लेकिन हमें यहाँ पर male को क्या कर देना है? freeze कर देना. यानि कि app और को एक बर हम दबादेंगे. तो यहाँ पर dollar का sign आ जाएगा. dollar m dollar 4. यानि कि यह row और column base वे freeze हो चुका है. यह value यहाँ से हिलेगी नहीं. अब इसको हम bracket को बंद करके enter दबादेंगे. तो यह जो हमारा था. यह किस के लिए था? mail के लिए था. अगर हम इसको copy करके इसको यहाँ पर paste कर देते हैं. ठीक है? तो यह 0 आ गया. लेकिन 0 तो आ गया. लेकिन यह किसके उपर apply हो रहा है? तो double click करके देखते हैं. तो यह mail के उपर ही apply हो रहा है. इस formula थोड़ा से change करना होगा. जो हमारा यह N4 है. N4 की जगे हमें क्या लेके आना होगा? N4 लेके आना होगा. या तो इसको manually हम कर सकते हैं. या फिर हम दुबारा से formula लगा के कर सकते हैं. तो यह हो गया हमारा 0. चलिए यह तो मैंने आपको manually करके दिखा दिया है. अब इसको formula से ही कर देते हैं. ठीक है? तो क्या होगा? इसको तो मैं drag कर देता हूँ यहां पर. प्लस का sign सा आ गया है. अब इसको double click किया. यह आ गया है यहां पर. अब female के उपर मैं जाओंगा. female के उपर जाने के बाद में count ips. count ips किया. क्या आएगा हमारा सबसे पहले f column को select करेंगे. उसके बाद में हम एहमदावाद को select करेंगे. यानि कि city को select करेंगे. इसके बाद में हमारा gender वाला आ जाएगा. यानि कि a column को select किया. इसके बाद में हमारा क्या आ जाएगा female आ जाएगा यहाँ पे तो यहाँ पे किसको freeze करेंगे हम n4 को freeze करेंगे एवर हमने दबाया f4 f4 दबाएंगे तो हमारा $n और $4 आ गया यानि कि हमारे यह column जो है यह cell जो है यह freeze हो चुका है अब enter दबाएंगे क्या आ गया यहाँ पे 0 आ चुका है अब इस cell के ओपर जा करके पलसाइन आ गया इस पे डॉल क्लिक किया तो हमारा क्या आ आ गया है यह split हो चुका है male और female के अंदर तो यहाँ पे हमारा क्या लगा है count if से लगा है यहाँ पे हमारा क्या लगा है count if लगा है चलो हमें एक छोटा सी example और दे के देख लेते हैं हमें इस male और female को जो है क्या चाहिए नीचे चाहिए कि इसका total कितना count है तो इसके लिए हमने क्या क्या है एक चीज़ और शिखा देता हूं साथ की साथ मैं male और female को मैंने क्या copy कोपी करने के बाद में मैंने यहाँ पे दबाया alt e s और alt e s दबाने के बाद में यह हमारे पास में एक option आ जाता है paste special का तो यहाँ पे हम कर देंग ट्रांसफोर्ट यहाँ पे click क्या ok किया तो यह जो row में था वो sorry जो column के अंदर था यानि m column के अंदर और n column के अंदर तो यह हमारा कैसे आ गया है एक row के अंदर आ गया है अब male और female का हमें count ही निकाल लगा है कैसे निकालेंगे बराबर sorry sorry c ou yu n t c ou yu count और if count if से आ जाए गया है क्योंकि एक ही condition लगानी है range कहा पे देंगे हम range देंगे हम इस gender के उपर यानि e column को हम select करेंगे sorry यहाँ पे एक comma और लगा हुआ है तो इसको हटा दूँगा अब मैं range दूँगा e column के उपर comma और यह क्या हो जाएगा हमारा male का count हमें चाहिए तो हम इसको bracket को बंद कर देंगे और फिर हमारा क्या आगा जाएगा male हमारा कितना आगा है 14 इसको मैंने drag किया और 4 हमारी क्या है female है यानि कि इस column के अंदर हमारी 14 male है और 4 female है तो इस तरीके से हम county formula का use करते हैं और भी बहुत सारी condition होती है जो कि next video में हम discuss करते जाएगे उमीद करता हूँ दोस्तों आपको दीगे जानकरी समझ में आई होगी कि कैसे हम excel के अंदर count tips और count tips फॉर्मली को use कर सकते हैं अगर आपको same चीज R और python के अंदर देखनी है तो उसके लिए मैंने अलग से separate playlist बनाई हुई है आप वहाँ पर जा करके check कर सकते हो अगर आपको दीगे जानकरी समझ में आई है और वीडियो पसंद आया तो वीडियो पर लाइक कीजिए अगर कुछ भी confusion है तो comment box में जाके comment कीजिए हम आपका surely reply देंगे आप अपने mail id को बेज़ दीजी हमारे instagram id पर जिससे हम आपको study material इस वीडियो से related provide कराते रहें thank you very much keep watching the pk tutorial